कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे और आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो के अंदर। बात करने वाले हैं shiba Inu के बारे में। कुछ बड़े अपडेट आ रहे हैं shiba Inu को लेके, बहुत बड़े मायने हैं, उनको समझेंगे, शेयर करेंगे अपडेट्स। लेकिन पहले थोड़ा सा मार्केट का हाल जान लेते हैं। क्रिप्टो मार्केट की अगर हम बात कर लें तो पिछले 24 घंटे से अगर आप देखो बिटकॉइन की जो एक रेंज चल रही है वो चल रही है 23,700 डॉलर से लेके 24,300-400। अभी करंटली बिटकॉइन जो ट्रेड कर रहा है वो 23,800 डॉलर पे ट्रेड कर रहा है, 24,000 से लेवल नीचे है। वीकली क्लोजिंग का टाइम नज़दीक आ रहा है, फ्राइडे आज हो चुका है और इस वीक की क्लोजिंग कहाँ देता है वो अच्छी होनी चाहिए, लेकिन इससे भी अच्छी होनी चाहिए मंथली क्लोजिंग जो चार दिन बाद होने वाली है फरवरी मंथ की, है ना। अब ये बहुत ज़रूरी है, मार्केट के अंदर अगर आप क्लोजिंग वॉच नहीं कर रहे हो तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। बिटकॉइन की क्लोजिंग कहाँ हो रही है, किन लेवल्स पे हो रही है, वीकली क्लोजिंग और मंथली क्लोजिंग तो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि मंथली क्लोजिंग कहीं ना कहीं बहुत बड़ा इंडिकेशन देती है फॉर नेक्स्ट मंथ। तो क्या बिटकॉइन 24 या 25 हज़ार के लेवल पे बिटकॉइन खुद को क्लोज कर पाएगा फरवरी मंथ के अंदर, है ना? अगर ये क्लोजिंग पच्चीस हज़ार से ऊपर फरवरी मंथ की दे दी तो अच्छे लेवल मार्च में हमको दिखेंगे, जैसा कि हमने कल आपके साथ डिस्कस किया था कि क्या कुछ हो सकता है। अब डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ क्लोजिंग के ऊपर। जो भी सिनेरियो रहेगा हम अपने टेलीग्राम पे शेयर करते रहते हैं सारी अपडेट। अगर आप Telegram Channel को आपने ज्वाइन नहीं किया तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। इथीरियम की बात कर लूँ तो इथीरियम आप देखो 1650 डॉलर की रेंज में चल रहा है, 1700 क्रॉस कर लिया था, अभी 1650 डॉलर है और 310 315 की रेंज में चल रहा है बीएनबी जो थर्ड नंबर की सबसे बड़ी cryptocurrency है। मार्केट में कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रेशर ज़रूर दिखा है, दो दिन दो दिन से हम देख रहे हैं, और ये दिखना ज़रूरी था क्योंकि 25,000 से बार बार रिजेक्शन मिल रहा था बिटकॉइन को। और एक चीज़ आप समझ लो, 25,000 से रिजेक्शन हमको 2022 में भी देखने को मिले, इसका मतलब ये नहीं है कि इस बार भी बिल्कुल नैया नीचे जाने वाली है या डूबने वाली है, है ना। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो पहले हुआ है उसी को रिपीट कर दे बिटकॉइन फिर से, ठीक है। हिस्ट्री रिपीट होती है, लेकिन जो रिपीट होने वाली होती है ना वही होती है, जो नहीं होने वाली होती वो नहीं होती। तो अभी भी बिटकॉइन एक अच्छे लेवल पे है हमारे हिसाब से, 23,000 24,000 not a bad level, अच्छे लेवल पे ट्रेड कर रहा है और करेक्शन मार्केट में देखने को मिलता ही मिलता है। ये मार्केट का बिहेवियर है, करेक्शन भी दिखाएगा, करेक्शन दिखा के ऊपर भी जाएगा, ठीक है।
ये करंट लेवल्स हैं बिटकॉइन के। और Shiba Inu की बात कर लूँ, 13 की सीरीज पे ट्रेड कर रहा है, कल 1296, 1295 तक के लेवल भी Shiba Inu ने हिट किए। तो ज़्यादा कोई मोमेंटम नहीं है ना तो बिटकॉइन में ना Shiba Inu में। लेकिन Shiba Inu को लेके बहुत बड़े बड़े अपडेट्स आ रहे हैं। सबसे पहला बड़ा अपडेट है वो गेट आयो को लेके है। मतलब गेट आयो के ऊपर Shiba Inu के इकोसिस्टम का जो टोकन है बोन, उसकी लिस्टिंग हो गई। ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया आज Shiba Inu ने खुद, और गेट आयो के ऊपर जो बोन है उसकी लिस्टिंग हो चुकी है। जैसे कि हम कल डिस्कस कर रहे थे कि बॉन हो या लीश हो, दोनों को बहुत अच्छा पुश मिल रहा है, दोनों बहुत अच्छा पंप भी अभी रिसेंटली लीश ने भी बहुत अच्छा पंप करके दिखाया। तो Shiba Inu के इकोसिस्टम के टोकन बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। बस Shiba Inu में कहीं ना कहीं अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिख रही अभी हमको, है ना। अगर हम बात करें Shiba Inu की वेल्स की बाइंग कर लें, वो कंटिन्यू चलता रहता है सिलसिला, वो रुकने वाला नहीं है जब तक Shiba Inu एक बड़े टारगेट नहीं दिखाएगा, है ना। वेल्स भी अपना पैसा तब निकालेंगी जब उनको एक अच्छा खासा प्रॉफिट Shiba Inu में मिलेगा। लेकिन एक बहुत बड़ा इंडिकेशन आज दिया है Play Station ने। Play Station गेम्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, और Play Station ने यहाँ पे एक ट्वीट किया है और एक गेम का ट्रेलर लॉन्च किया है। अपनी जो गेम है उसके अंदर मेंशन किया, इस ट्वीट के अंदर मेंशन किया है Shiba Inu को। एक तरह से आप यूं समझ लो Shiba Inu थीम गेम है और एक बहुत बड़ा ट्वीट है Play Station, जहां पे बहुत सारे लोग Play Station के लवर्स हैं। एक Play Station गेम के अंदर Shiba Inu का मेंशन होना, Shiba Inu थीम गेम के ऊपर आना, ये जो गेम है ये इसका नाम है ह्यूमैनिटी, और ये जो गेम है मई 2023 में हमको देखने को मिल सकती है। इसका एक ट्रेलर है वो हम ज़रूर शेयर करेंगे अपने Telegram Channel पे। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ज्वाइन ज़रूर कर लेना। लेकिन अगर ट्रेलर होता उसके अंदर दिख रहा है चीज़ें Shiba Inu से रिलेटेड, लेकिन साथ में Shiba Inu को भी मेंशन किया, मतलब Shiba Inu भी कंसीडर किया, एक बहुत बड़ी बात है, इशारा बहुत बड़ा है कि Play Station और Shiba Inu कहीं ना कहीं ये होते हैं सरप्राइज जो आपको भी नहीं पता होता और किसी को नहीं पता होता मार्केट के अंदर। तो ऐसे सरप्राइज 2022 में भी Shiba Inu ने बहुत दिए, चाहे हम बात कर लें जॉन रिचमंड के साथ, वैली के साथ पार्टनरशिप हुई, ये सरप्राइज थे, किसी को नहीं पता था। और वही चीज़ हो रही है, Play Station का एक ट्वीट आना वो एक बहुत बड़ी बात है Shiba Inu के लिए और पूरे शिबा इकोसिस्टम के लिए, शिबा आर्मी के लिए, Shiba Inu लवर्स के लिए, है ना।
तो इसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे पॉजिटिव हमको देखने को मिलेंगे जब ये गेम आएगी मई 2023 के अंदर। तो डेफिनेटली shiba inu, अब shiba inu मेंशन हो गया तो बहुत बड़ी बात है। जब shiba inu मेंशन हो जाए तो बस मायने बहुत बड़े हो जाते हैं। इसका रिजल्ट भी आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छा खासा देखने को मिलेगा, ठीक है। एक तो बॉन्ड की लिस्टिंग, इकोसिस्टम के टोकन अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, और बस कहीं ना कहीं अब जो कमी है वो shiba inu के पंप की है। और shiba inu का पंप अब तभी देखने को मिलेगा जब बिटकॉइन हमको एक अच्छी रैली और दिखाए मार्च मंथ के अंदर। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है शिबेरियम का लॉन्च होना। बहुत ज़्यादा डिले हो चुका है, फरवरी मंथ भी जाने को हो गया लेकिन शिबेरियम अभी तक नहीं आया। और होप यही है कि मार्च मंथ के अंदर शिबेरियम को रिलीज़ हो जाना चाहिए, लॉन्च कर देना चाहिए डेवलपर्स को। मैं यही कहूँगा कि अभी तक अगर नहीं कर रहे हैं तो करें तैयारी, ठीक है, और डिले ना करें। मार्च का अप्रैल नहीं होना चाहिए, एक सही मौके पे शिबेरियम की एंट्री हो जानी चाहिए, है ना। क्योंकि अगर इसको भी डिले कर दिया तो फिर आपको पता है पिछले आठ महीने से तो हम खुद बात कर रहे हैं शिबेरियम की, लेकिन अभी तक डेवलपर्स ने यहाँ पे रिलीज तक नहीं किया, बस सिर्फ डिस्कशन हो रहे हैं शिबेरियम को लेके। तो आगे जो अपडेट रहेंगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई क्रिप्टो में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।